स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग टाइप्स ऑफ केमिकल रिएक्शन का थर्ड पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। जो रिएक्शन आपकी है Addition reaction, ठीक है। और Addition reaction को हम लोग Hydrogenationreaction के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो होता क्या है एडिशन में, जो भी रिएक्शन होती है इसमें हाइड्रोजन ऐड होता है, ठीक है। तो हाइड्रोजन ऐड होता है इसलिए पर्टिकुलर इसका नाम Hydrogenationreaction भी कहा जाता है। तो देखिए होता क्या है, Addition reaction है, एडिशन मीन्स ऐड होना। The additionreaction with hydrogen, additionreaction किसके साथ हो रही हो, हाइड्रोजन के संग हो रही हो, in the presence of catalyst, ठीक है। कैटलिस्ट क्या होता है, कैटलिस्ट वो चीज़ होती है जब भी किसी रिएक्शन, कोई भी रिएक्शन हो रही हो उसमें अगर हम कैटलिस्ट ऐड कर देते हैं तो उस रिएक्शन की जो मतलब रिएक्शन का जो प्रोसेस है या तो वो जल्दी जल्दी होने लगता है या तो वो धीरे धीरे होने लगता है। कहने का सेंस ये है कैटलिस्ट का काम क्या होता है कि रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज़ कर देना या रेट ऑफ रिएक्शन को डिक्रीज़ कर देना। बहुत सारे ऐसे होते हैं कैटलिस्ट जिनके यूज़ से बढ़ जाती है रेट ऑफ रिएक्शन, और बहुत सारे ऐसे होते हैं जिनकी, जिनको अगर हम मिक्स करते हैं तो उनसे डिक्रीज़ हो जाती है रेट ऑफ रिएक्शन। तो जैसे हमें काम करना होता है उस हिसाब से हम लोग उसका कैटलिस्ट यूज़ करते हैं, ठीक है। तो कैटलिस्ट का काम आपको समझ में आ गया। तो दो कैटलिस्ट हैं, निकल और पैलेडियम, इनमें से कोई भी एक कैटलिस्ट हो और टेम्परेचर कितना होना चाहिए जब रिएक्शन हो रही हो, 150 से 250 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर हो, ठीक है। तो जो हाइड्रोकार्बन बनते हैं वो कैसे बनते हैं, सैचुरेटेड। कहने का सेंस है अनसैचुरेटेड वाले होंगे, उनकी रिएक्शन जब उन पे जब हम हाइड्रोजन की रिएक्शन कराएंगे तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बन जाएंगे, ठीक है। एक चीज़ और देखिएगा, अगर आपसे Hydrogenationreaction की पर्टिकुलर डेफिनेशन पूछ ली जाए दूसरी, तो आप क्या लिखेंगे, तो देखिए क्या होता है, in the presence of same चीज़ है, निकल कैटलिस्ट के प्रेजेंस में अगर वेजिटेबल ऑयल जो है, ऑयल वो सॉलिड में फैट में चेंज हो रहा हो, सॉलिड फैट में कहने का सेंस ये है कि घी में, ठीक है, किस में चेंज हो रहा हो, घी में। अगर ऑयल जो है घी में कन्वर्ट हो रहा हो किसकी प्रेजेंस में, निकल कैटलिस्ट की प्रेजेंस में, तो इस टाइप की रिएक्शंस को हम लोग Hydrogenationreaction भी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए कैसे जुड़ती हैं चीज़ें, मैंने आपको रिएक्शन बताई, अब आप ये देखिए कि किस तरीके से ये ऐड होने। देखिए ये है C S two double bond C S two, इसका नाम क्या हो जाएगा, दो सी है और डबल बॉन्ड है इसलिए इसका नाम क्या होगा, इथीन, ठीक है। जब इथीन पे रिएक्शन हाइड्रोजन की होगी तो ये जो डबल बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाएगा इस तरीके से। रिएक्शन एच टू की है, यानी एक एच यहाँ हो जाएगा, एक एच यहाँ हो जाएगा, ठीक है। तो रिएक्शन जो बन जाएगी वो हम बना देंगे। देखिए क्या बनेगा, सी एच टू था, एक एच और मिला तो सी एच थ्री हो गया, यहाँ पे टू था, एक और मिल गया, कितना हो गया, सी एच थ्री हो गया। डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ है तो डबल बॉन्ड किस में टूटेगा, सिंगल बॉन्ड में। अगर ट्रिपल होता तो पहले डबल में टूटता फिर सिंगल में टूटता, ध्यान रखिएगा ये चीज़, ठीक है।
तो ये इथीन था, डबल बॉन्ड था, ये सिंगल बॉन्ड में आ गया तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इथेन नाम हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट रिएक्शन देखते हैं। कोई भी रिएक्शन हो, अगर हाइड्रोजन की रिएक्शन हो रही और निकल कैटलिस्ट प्रेजेंस है, प्रेजेंट है और इतना टेम्परेचर, तो हमेशा आप एक साइड मतलब बॉन्ड को तोड़ दीजिए, एक साइड ऐसे दे दीजिए, एक साइड दूसरा ऐसे दे दीजिए, बस इतना आपको काम करना है। बाकी कितनी बड़ी भी रिएक्शन लिखी हो आपको देख के डरना नहीं है। आप देखिए, देखने में आपको कितनी बड़ी सी रिएक्शन लग रही है कि सी एस थ्री यहाँ भी लगा हुआ है इस टाइप से। सिंपली आपको देखना है जहाँ डबल बॉन्ड है वहाँ पे रिएक्शन किसकी होनी है, एस टू की। हमने डबल बॉन्ड को ऐसे ब्रेक कर दिया, एक साइड एच इधर दे दिया, एक साइड एच इधर दे दिया। ठीक है, तो देखिए क्या बन गया रिएक्शन, सी सी बन गया। ठीक है, और C S three C S three पहले से ही फिक्स थे, और यहाँ पे देखिए ए-, एक एच यहाँ ऐड हुआ, एक एच यहाँ ऐड हुआ, तो आप एक एच यहाँ पे लिख दीजिए, एक एच यहाँ पे लिख दीजिए। ठीक है, तो इस तरीके से ये आपकी रिएक्शन कंप्लीट हो गई। नेमिंग अभी थोड़ा सा रुक जाइए, नेमिंग भी समझा देंगे हम आपको। पहले आप प्रोसेस समझिए कि रिएक्शन में होता क्या है। डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ, सिंगल बॉन्ड में आ गया। प्रेजेंस किसकी थी, निकल की। टेम्परेचर इतना था तभी ये ऐसा होगा, अगर निकल नहीं होगा तो ये रिएक्शन इस तरीके से नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसी, अ, रिएक्शंस का सबसे लास्ट टॉपिक डिस्कस करेंगे, जो कि ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। इससे पहले वाली तीन क्लासेस, दो क्लासेस में हम लोगों ने कंबशन रिएक्शन और सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को डिस्कस किया है।